अब आ जाते हैं एक लाख के वेरिएंट में। पचहत्तर हज़ार से एक लाख सवा लाख, एक लाख के आसपास तक कोई वैसा ढंग का लैपटॉप नहीं है india में जो मैं रिकमेंड कर दूँ। ठीक है, अब आते हैं, पहले मैं इस लैपटॉप को रिकमेंड कर रहा था जब अभी sale वगैरह नहीं हुआ था। ये लीजन फाइव वाला है, फिफ्टी एट हंड्रेड एच और थर्टी सिक्सटी है, वो थर्टी वाट वाला। ठीक है, amazon और amazon पे इसके बथेरो वेरिएंट है, फ्लिपकार्ट पे भी बथेरो वेरिएंट है। और यहाँ पे ना अब जो डिस्प्ले है सब hundred percent S R G B है, सब तीन सौ निट्स हैं, एक को छोड़कर। पहले दाम का बात कर लेते हैं, ठीक है। ये जो लैपटॉप है, लिंक आ जाओ भाई आगे, ये वाला लिंक आ जाओ भाई, और ये वाला। इसमें एक चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, amazon पे जब ये लिंक पे क्लिक करोगे तो डिफ़ॉल्ट चला जाएगा ये एक T B S S D वाले पे, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है ये वाला लेना, पाँच सौ बारह G B S S D वाला अलग से ख़रीद लेना, ज़्यादा सस्ता है, देखने में भी अच्छा है। तो ये एक पंद्रह का पड़ रहा है, पाँच सौ का कूपन है और पाँच हज़ार एस बी आई का क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट है। प्राइम के लिए टेंशन मतलब दो रुपये कटेगा, फ्री ट्रायल हो जाएगा प्राइम का, कर लेना, बाद में कैंसिल कर देना, वो दो रुपये वापस आ जाएगा। फ्लिपकार्ट पे अभी तक नहीं रिवील हुआ है इसलिए बहुत महंगा है। तो ये एक पंद्रह यहाँ दिखा रहा है, एक दस तक तुमको amazon पे मिल जाएगा, ठीक है। आ, वही सेम बात जो हर वीडियो में कहता हूँ कि यहाँ पे आओगे, एक सत्रह नौ सौ नब्बे का है ये वाला वेरिएंट है, अट्ठावन सौ सोलह जी बी ऑफिस वगैरह सब कुछ है इसमें। और नॉर्मल डिस्काउंट से पाँच हज़ार का cashback हो गया तुम्हारा क्रेडिट कार्ड पे, दो हज़ार का वीज़ा लैपटॉप टू थाउजेंड हो गया। स्टूडेंट हो वो वाला वीडियो देख लो, अब तो बोर हो गया बोलते बोलते। तो एक लाख सात हज़ार तक का तुमको पड़ जाएगा लेनोवो की अपनी वेबसाइट से, लेकिन मैं ये रिकमेंड नहीं करता, ठीक है। मैं रिकमेंड करता हूँ इसके जस्ट नीचे वाला, ये है लीजन फाइव आई प्रो, ठीक है ना। अब इसको रिकमेंड करना शुरू कर दिया। इसका डिस्प्ले एक नंबर डिस्प्ले है, एक नंबर डिस्प्ले कैसे है, ये सर्टिफाइड, मतलब अगर तुम कलर एक्यूरेट वर्क कर रहे हो ना तो भी इसको ले सकते हो। अभी दिखा देता हूँ, इस लैपटॉप के बारे में मैंने बताया भी था, मैंने ये नहीं उस समय ध्यान दिया था वीडियो बनाने के लिए कि यार इसने तो अपने कंपटीटर को बीट कर दिया। मुझे लगा कि हाँ अच्छा ये तो केवल कंटेंट क्रिएटर वालों के लिए है, लेकिन ऐसी बात नहीं। सोलह इंच है, देखो एक बीस नौ सौ नब्बे का है लैपटॉप, एक बीस नौ सौ नब्बे का लैपटॉप है, तुम्हें पड़ जाएगा ये एक चौदह का, नॉर्मल कूपन से कहीं से जुगाड़ कर लो स्टूडेंट वाला, एक दस का पड़ जाएगा तुम्हें, एक दस का ये लैपटॉप पड़ जाएगा। amazon पे अभी तक रेट कम नहीं हुआ है, पता नहीं होगा नहीं होगा, लेकिन फ्लिपकार्ट पे कम हो गया है। लेकिन ये काला वाला है, ये नहीं नहीं, जहाँ सस्ता हो वहाँ लो, रंग वंग मत देखा करो लैपटॉप का, ठीक है। अच्छा, इस पर तीन साल की वारंटी दे रहा है, इसलिए ज़्यादा पैसे ले रखे। अबे छोड़ो, तुमको ए डी पी फिर भी लेना ही पड़ेगा तीन हज़ार वाला। पागल हो, इतना महंगा लैपटॉप लोगे और ए डी पी नहीं लोगे। खैर, तो इसमें अच्छा, इसमें ऑलरेडी तीन साल की वारंटी दे रहा है, नहीं कंफर्म कर लेना तीन साल की ए डी पी है या नहीं, नहीं होगा तो ले लेना, ठीक है। आ, ये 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 भी है थर्टी सिक्सटी, एक सौ तीस वाट, पाँच सौ बारह जी बी की जगह एक टी बी है, सोलह जी बी रैम है। और ये जिसको डिस्प्ले चाहिए ना एकदम बढ़िया वाला, उसके लिए ये बढ़िया लैपटॉप है। बट नहीं, मतलब ये ना एक लाख के ऊपर वाला ना, ये उसमें बहुत बट बट चलता रहता है। अगर दो पैसा और लगा लगा सकते हो तो ट्वेल्थ जेन ले लेना, ट्वेल्थ जेन आई फाइव ही ले लेना, ठीक है ना। डिस्प्ले में थोड़ा कम होगा, ये पाँच सौ निट्स का अब नहीं मिलेगा। ये सोलह इंच वाला डिस्प्ले था, चौड़ा वाला डिस्प्ले नहीं आता, तो एक पॉइंट एक लाख में वो ये ये वाला, ठीक है ना, बढ़िया लैपटॉप है। लेकिन ट्वेल्थ जेन का हर जगह गुन गाया जा रहा है। पहले तो ये एम डी का दिखा दूँ, सिक्स जेन का। यार अगर ये इंटेल से बहुत सस्ता नहीं है तो मतलब हो गया, बात ख़त्म, इस पर और ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना। ये जो ये अभी तक आया भी केवल लेनोवो कहीं वेबसाइट पे, ये अगर इंटेल से बहुत सस्ता नहीं है तो मतलब इसमें बस थोड़ा सा अच्छी बात ये है कि थर्टी सिक्सटी का दस वाट और डाल दिया है ना, थोड़ा पावरफुल और कर दिया, नॉट रियली वर्थ इट अगर इंटेल, क्योंकि ट्वेल्थ जेन के गुण गाए जाते हैं, कोई रीज़न है। अच्छा, ट्वेल्थ जेन तो आते हैं ज़रा, कौन सा लैपटॉप फिर लेना है तुम्हें। तो सबसे पहले आता है ये ट्वेल्थ जेन आई फाइव वाला, ठीक है ना। याद रखना अब डिस्प्ले सिक्सटीन बाई टेन नहीं रहा, अब सिक्सटीन बाई नाइन, अब गेमर्स के लिए आ गया, ठीक है ना। तो इसमें जो ये वाला वेरिएंट है, दाम बढ़ घट तो नहीं गया, चलो अच्छा है, वीडियो बनाते बनाते दाम भी घट गया। ये अच्छा नहीं, नहीं घटा है, नहीं घटा है, बिल्ड your own है ना, क्योंकि मैं ऑफिस डालता हूँ हर बार, अगर ऑप्शन रहता है मैं ऑफिस डालता हूँ, मैं ये इंक्रीज़ करता हूँ, क्या कहते हैं उसको, डिस्प्ले की क्वालिटी बेस्ट होती है वो लेता हूँ। यार डिस्प्ले ऐसी चीज़ है जो दिन भर देखते हो, अगर एक लाख तक आ गए हो औकात में है तो बिल्कुल लो ना। डी डी आर फाइव में वो डुअल वाला बकचोदी नहीं है, तो जो मिल रहा है ले लो। हाँ ये मैं कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है ऑन पेपर, मतलब दाम में अंतर नहीं है लेकिन उसमें बहुत अंतर है, ठीक है। ये फोर्टीन फोर्टी पी हो जाता है, वो टेन एटी पी था, ठीक है। एक छब्बीस जीरो चौवन और कुछ ऐड करता हूँ क्या मैं? अच्छा ये कीबोर्ड वगैरह यार है दो हज़ार रुपये फालतू उड़ाने के लिए तो फोर जन आर जी बी ले लेना रात को, लेकिन दिखेगा नहीं ठीक से, देखने में भले सुंदर लगेगा। ठीक है, ये लैपटॉप पड़ गया तुम्हें एक छब्बीस पाँच सौ चौबीस का, ठीक। नॉर्मल वही अपना पाँच हज़ार दो हज़ार का डिस्काउंट से एक बीस का पड़ जाएगा तुमको। Intel i five twelfth gen with thirty sixty full power, almost full power, एक सौ तीस वाट, एक सौ चालीस एक्चुअली था नहीं, एक सौ चालीस उन्होंने एक्स्ट्रा पुश करके दिया था, ये एक सौ तीस। ठीक, तो ये लैपटॉप हो गया तुम्हारा एक पंद्रह तक, ना amazon पे दिखा है ना फ्लिपकार्ट पे दिखा है। ठीक है, और इसी के बाद जो है, पहले तो मैंने इसी को कस्टमाइज़ करके ना इसी में ऐड कर देते थे बारह हज़ार रुपये, लेकिन अभी उन्होंने एक नया वेरिएंट दे दिया है, वो ज़्यादा सस्ता है। वो वाला है, यहाँ देखो सेकेंड वाला नंबर, ये दिख रहा thirty sixty six G B वाला, i seven twelve seven hundred H. याद रखना i five twelve five hundred H बहुत अच्छा प्रोसेसर है, सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट था। ठीक है, ये लैपटॉप है तुम्हारा एक छत्तीस नौ सौ नब्बे का, एक छत्तीस नौ सौ नब्बे, नॉर्मल डिस्काउंट डिस्काउंट लगा के एक तीस का पड़ जाएगा तुमको। कॉलेज वॉलेज का डिस्काउंट लगा के किसी बच्चा बच्चा को पकड़ के एक पच्चीस का पड़ जाएगा। एक पच्चीस में i seven twelfth gen with thirty sixty, सोलह जी बी रैम, पाँच सौ बारह G B hard disk, hundred percent S R G B screen, हर तरह से बढ़िया लैपटॉप, ऑफिस ऑफिस के साथ बहुत अच्छा डील है। अब जाओ खोजो बैठ के, और अगर कोई लैपटॉप देखना है, दूसरे लैपटॉप को कंसिडर करने लगना तो सबके बारे में एक शॉर्ट में बता देता हूँ। देखो सब कंसिडर लेने लायक है। एम एस आई का सर्विस सेंटर तुम्हारे आसपास होना चाहिए, बट एम एस आई वाले तुम्हारी बात नहीं सुनेंगे, मोर हर चीज़ के लिए वो तुमसे चार्ज करेंगे। और एम एस आई से लैपटॉप लेने का मतलब है कि इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तुम जानो तुम क्या कर रहे हो। सर्विस सेंटर वाले इंटरफेयर नहीं करेंगे, हेल्प नहीं करेंगे। ठीक, ये हो गया एम एस आई का। एम एस आई का लैपटॉप्स बहुत ओवर हीट करते हैं। इक्कीस डिग्री टेम्परेचर में अगर पंचानवे डिग्री सी पी यू जा रहा है तो पता नहीं अपने एम्बियंस में क्या होगा। ऐसा लगता है कि हमारे देश के लिए उसको बनाया ही नहीं गया है एम एस आई को। डेल का डब्ल्यू वी ए डिस्प्ले, पता नहीं क्या दिक्कत है इनको एल जी या सैमसंग के डिस्प्ले को लाइसेंस करके लगा लेने की। ये डब्ल्यू वी ए डिस्प्ले जाके खुद देख के आना सामने, मुझे नहीं पसंद आया। मुझे लगा कि यार ये टी एन ही है, एकदम नहीं पसंद आया। ज़रा सा ऊपर सा मुँह किया, ज़रा सा नीचे मुँह किया, नहीं चलता। मतलब नॉर्मल यूज़ में मेरे हिसाब से डेल का लैपटॉप नहीं है। एक I P S display नहीं है, और एक I P S display जो नहीं है उसको नहीं लेना, बात ख़त्म। ठीक है, बाकी जो तुमको डिसाइड करना है करो। हाँ, दूसरा हो गया, और कौन रह गया? आसूस। आसूस कोई ढंग का डील ला नहीं पाया।
और जो मतलब किसमें अच्छा लैपटॉप लेके आया एफ़ फिफ्टीन में ए फिफ्टीन में डैश में, ये सब पतले लैपटॉप जिसमें ओवर हीटिंग थर्मल इश्यूज़ हैं, उन सब लैपटॉप में लेके आया। कोई ढंग का, ढंग के लैपटॉप में प्राइस कम नहीं किया। गीगाबाइट वगैरह अच्छे लैपटॉप है, कंपनी अच्छी है, लेकिन india के लिए पता, देखो होता क्या है ना कि यूएस यूके के लिए तुम लैपटॉप बना रहे हो, है ना, वहाँ के लिए मेजर कंपनी है, वहाँ पे टेम्परेचर इतना एक्सट्रीम नहीं होते जितने india में होते हैं। इस चीज़ को फैक्ट में रखना। कोई भी और कंपनी में जाओ तो ये ध्यान रखना वारंटी कितने का दे रहे हैं और एक्स्ट्रा वारंटी कितनी दे रहे हैं, उसी से थोड़ा आइडिया लग जाता है। एम एस आई के महँगा से महँगा लैपटॉप ले लो, अगर एम डी के लिया तो एक साल, Intel का लिया तो दो साल, एक्सटेंशन की कोई बात ही नहीं है। एसएस में, एसर में दोनों में एक साल एक्सटेंड कर सकते हो, ए डी पी एक साल का ले सकते हो, वारंटी दो साल और एक्सटेंड कर सकते हो। एसर का मैंने सर्विस यूज़ किया है, बढ़िया है, लेकिन तीन साल ए डी पी नहीं है, तीन साल ए डी पी केवल लेनोवो देता है। आसूस का भी सर्विस ठीक है, इन होम घर तक आ जाता है। एसर का सर्विस ठीक है, लेनोवो का सर्विस ठीक है, घर पे आके चेंज करके जाता है सब कुछ, कुछ प्रॉब्लम होती है बकचोदी नहीं करता, आते हैं वो लोग लेके जाते हैं। ए डी पी रहती है तो तुम्हारे सर पे एक रुपया नहीं आता है, सीधी सी बात है, ठीक है ना। बड़े शहर में रहो, छोटे शहर में रहो, दोनों का देखा है मैंने, एसर, आसूस, लेनोवो, कोई दिक्कत नहीं है। डेल यार एक टाइम पे अच्छा था, डेल पंद्रह साल पहले, दस साल पहले, जब अपने लैपटॉप को वर्क स्टेशन लैपटॉप के जैसा बनाता था और उस तब उस पर वारंटी देता था। नहीं, वो हमारे कॉलेज में लोग करते थे, वो छत पे, मतलब लैपटॉप का थोड़ा सा कुछ टूटा ना, छत पे जाके फर्स्ट फ्लोर से गिरा दिया उसने लैपटॉप नीचे और एडीपी करके नया लैपटॉप ले लिया। मैं भी इसीलिए उन्होंने बंद करवा दिया <laughs> या बहुत महँगा करवा दिया एडीपी, खैर जो भी रीज़न। कोई और ब्रांड रहा क्या? आ, अच्छा एचपी, जिस दिन वो अपना हिंज सही कर देगा ना, मैं बोल दूंगा खरीदने के लिए, ठीक है। पहले हिंज तो सही करने दे, ठीक है ना। और एचपी का केवल हिंज नहीं, उनके इंटरनल पार्ट्स में पता नहीं क्या दिक्कत है। एक दो तीन चार, एटलीस्ट चार लैपटॉप मैंने सामने देखे, मेरा हो गया, निर्जा का हो गया, एक इसका हो गया, एक इसका, चार लैपटॉप मैंने सामने देखे हैं। दो से तीन साल के अंदर उसका हिंज ख़त्म, मतलब वारंटी जैसे ख़त्म हो जाती है ना दो से तीन साल की, उसके बाद ऐसा लगता है कि लैपटॉप ख़त्म ही हो गया, मदरबोर्ड जल गया इसका, पता नहीं क्या हो गया, भगवान जाने। तो एच पी मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करता, घुमा फिरा के बचा लेना वो। एटलीस्ट ये है ना कि यार तुम तीन हज़ार डाल दिए, अब तुम्हारे सर पे टेंशन नहीं है कि लैपटॉप में क्या हो नहीं हो, तुम गलती से भी गिर जाए तो तुम्हारा टेंशन नहीं, ठीक है। जाओ लैपटॉप वैपटॉप देखो, इंस्टा पे मैसेज डालो, कमेंट वमेंट करो। कल फाइनल डे है जब सब कुछ शुरू हो जाएगा, और अब लेना शुरू करो, ठीक है ना।
दूसरे ब्रांड को भी देखो, चीज़ जान लो क्या ले रहे हो, क्या चीज़ में घुस रहे हो जान लो। और हमेशा ये जो रेट्स तुम्हें दिखा रहा हूँ, ये एक्सेल वाली जो शीट है, इससे कम होना चाहिए रेट, नहीं तो क्या मतलब है। अगर बेस्ट लैपटॉप से कम रेट नहीं दे पा रहे हो सेम स्पेक्स में तो कोई मतलब नहीं है। वाटेज का ध्यान रखना, thirty seventy eighty five watt और थर्टी सेवेंटी एक सौ चालीस वाट में ज़मीन आसमान का अंतर है, ठीक है ना। स्टार्ट मेरा स्टार्टिंग इस चैनल पे उसी वीडियो से हुआ था, क्या थर्टी सेवेंटी पचासी वाट का मतलब उससे अच्छा है थर्टी सिक्सटी एक सौ तीस वाट का लो, जैसा मुझे याद है, है ना। मेरा पॉइंट वही था। जब तक भारत में सिनेमा रहेगा लोग चूतिया बनते रहेंगे।